उतरते हैं और एक बड़ा लंबा सफ़र तय करते हैं आगरा तक, जो कि मुगलों और जगहें ढूंढते हैं और इनकी नज़र इंडिया पर पड़ती। अगले साल सोलह सौ एक में ईस्ट इंडिया कंपनी अपने पहले सफ़र पर निकलती है। इस और पोर्चुगीज के ट्रेडर्स काम करने लग रहे थे। वीडियो को रिकॉर्ड करने के लिए सिंपली आपको अपने बैकग्राउंड में एक ग्रीन स्क्रीन को लगा लेना है इस तरह से। हेलो दोस्तों, मेरा नाम धीरज और जैसे कि आप लोग जानते हैं मैं इस चैनल पर वीडियो एडिटिंग पर ट्यूटोरियल्स अपलोड करता हूं और आज मैं जो एडिटिंग लेकर आया हूं आप लोगों के लिए, इसके लिए काफ़ी सारे लोग बहुत दिनों से रिक्वेस्ट कर रहे थे। तो जो भी लोग मेरे चैनल पर नए हैं मैं उनको बताना चाहता हूं कि इस वीडियो के दो पार्ट्स पहले ही अपलोड हो रखे हैं, तो इस वीडियो को कंप्लीट देखने के बाद आप उन दो पार्ट्स को भी देख लीजिएगा। तो सबसे पहले आप एक छोटा सा प्रीव्यू देख लीजिए, इसके बाद हम इसकी एडिटिंग करते हैं।
कॉन्फ्लिक्ट अवॉइड करने के लिए ये और जगहें ढूंढते हैं और इनकी नजर इंडिया पर पड़ती है। इंडिया में भी बहुत से स्पाइसेस और टेक्सटाइल्स थी। तो साल सोलह सौ आठ में ई आई सी के मर्चेंट्स इंडिया पहुंचते हैं और लैंड करते हैं आज के दिन के गुजरात में सूरत शहर पर। देश पर मुगलों का राज था और मुगलों की जो आर्मी थी चार मिलियन आर्म्ड लोगों की आर्मी थी, बहुत ही ताकतवर थी। कंपनी के ऑफिशियल्स जानते थे कि इनसे लड़ने का कोई फायदा नहीं है, यहाँ पर दोस्ती बनाने की कोशिश करते हैं ताकि ये लोग हमें यहाँ पर ट्रेडिंग करने दें। जो भी यहाँ पर लोकल महाराजा शहंशाह मौजूद है उसे थोड़ा अपीस करने की कोशिश करते हैं। तो उस जहाज के जो कैप्टन थे, कैप्टन विलियम हॉकिंस, वो जहाज से उतरते हैं और एक बड़ा लंबा सफर तय करते हैं आगरा तक, जो कि मुगलों की कैपिटल थी उस वक्त।
कॉन्फ्लिक्ट अवॉइड करने के लिए ये और जगहें ढूंढते हैं और इनकी नज़र इंडिया पर पड़ती है। इंडिया में भी बहुत सारी स्पाइसेस और टेक्सटाइल थीं। तो साल सोलह सौ आठ में ई आई सी के मर्चेंट्स इंडिया पहुंचते हैं और लैंड करते हैं आज के दिन के गुजरात के सूरत शहर पर। देश पर मुगलों का राज्य था और मुगलों की जो आर्मी थी वो चार मिलियन आर्म लोगों की आर्मी थी, बहुत ही ताकतवर थी। कंपनी के ऑफिसर जानते थे कि इनसे लड़ाई करने का कोई फ़ायदा नहीं है, यहाँ पर दोस्ती बनाने की कोशिश करते हैं ताकि ये लोग हमें यहाँ पर ट्रेडिंग करने दें। जो भी यहाँ पर लोकल महाराजा और शहंशाह है उसे थोड़ा अपीस करने की कोशिश करते हैं। तो उस जहाज़ के जो कैप्टन थे, कैप्टन विलियम हॉकिंस, वो जहाज़ से उतरते हैं और एक बड़ा लंबा सफ़र तय करते हैं आगरा तक, जो कि मुगलों की कैपिटल थी उस वक्त। सबसे पहले जो आपने स्टार्टिंग में एक map animation देखा था, उसकी एडिटिंग करने के लिए मैंने एक वर्ल्ड मैप का इमेज डाउनलोड किया है और एक उस टाइम का अखंड भारत का पी एन जी बना रखा है। एडिटिंग करने के लिए हम काइनमास्टर एप्लीकेशन का यूज़ करने वाले हैं। तो सबसे पहले आपको काइनमास्टर एप्लीकेशन ओपन करना है और यहाँ पे आपको अपना एक्सपेक्ट रेशियो लेके क्रिएट पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर मैं सबसे पहले गया इमेज एसेट्स में और यहाँ से मैंने एक इमेज को सेलेक्ट कर लिया। इसके बाद इस इमेज में हम पेन एंड जूम का इफेक्ट लगाएंगे।
इसके बाद मैं गया लेयर में और फिर गया मीडिया में, और मीडियम जाके मैंने वर्ल्ड मैप का जो इमेज था इसको मैंने ऐड कर लिया। अब इसमें हम इन एनिमेशन लगा देंगे और इस इन एनिमेशन के साथ में एक साउंड इफेक्ट को भी ऐड कर लेंगे। अब इस इमेज में हम की बटन का यूज़ करेंगे। अब अपने प्लेहेड को हमें इस वाले पॉइंट पर लेके आना है और यहाँ से हमें जाना लेयर में और फिर जाना है मीडिया में, और जो इंडिया का मैप था जो पी एन जी में, इसको हमें सिंपली यहाँ पे ऐड कर लेना है। इसके बाद इसके स्टार्टिंग का जो छोटा सा भाग है इसको हमें सिंपली स्प्लिट कर लेना है और इस छोटे वाले लेयर में हमें सिंपली ओवरऑल एनिमेशन लगा देना है और इस ओवरऑल एनिमेशन के साथ में हमें एक साउंड इफेक्ट को भी ऐड कर लेंगे। अब इसका लास्ट काम रह गया है इंडिया का टेक्स्ट ऐड करना। तो इसके लिए मैं सिंपली गया लेयर में और फिर गया टेक्स्ट में, और यहाँ पे मैं सिंपली हम इंडिया लिख लेंगे और इसके बाद हम इसका फॉन्ट वगैरह चेंज कर लेंगे और कलर वगैरह भी हम यहाँ से चेंज कर सकते हैं। इसके बाद सिंपली हम इसके बैकग्राउंड कलर को ऑन कर लेंगे और इसकी ऑपोसिटी को भी वो पूरा हाई कर लेंगे और जिस जगह पे हम लगाना चाहते हैं सिंपली वहाँ पे हम इसको लगा लेंगे। अब यहाँ पर जो आपने मुगल एम्पायर के आर्मी का जो एनिमेशन देखा था, अब उसकी हम थोड़ी सी एडिटिंग करने वाले हैं। इसके लिए सबसे पहले मैंने इस वाले इमेज को डाउनलोड किया, फिर मैंने इसमें कुछ आर्मी को ऐड किया, उसके बाद मैंने इसको कुछ ऐसा इमेज बनाया, फिर मैंने इसमें थोड़ा सा समुंदर को ऐड किया, फिर मैं इसमें मोशन इफेक्ट को ऐड कर दिया। इसके बाद मैंने स्काई चेंज इफेक्ट को भी लगा दिया। इसके बाद सिंपली मैंने एक पी एन जी इमेज को क्रिएट किया जिसको मैं लेयर में इसके ऊपर यूज़ करने वाला हूँ। तो यहाँ पर मैंने सबसे पहले इस वाली वीडियो को ऐड कर लिया है और पी एन जी को ऐड कर लिया है। इसके बाद मैं सिंपली गया लेयर में और फिर गया मैं इफेक्ट में, और यहाँ से मैं दो इफेक्ट को यूज़ करने वाला हूँ एक साथ में। एक इफेक्ट का नाम है सर्कल और दूसरे इफेक्ट का नाम है मैग्नीफायर। इन दोनों इफेक्ट को हमें एक साथ में यूज़ करना है और इन दोनों में हमें की बटन का यूज़ करना है। तो इस वीडियो को देखिए, मैंने यहाँ पे स्टेप बाय स्टेप दिखाया है कि मैंने कैसे एडिट किया है।
अब हम इस वाले map animation की एडिटिंग करते हैं। तो इसके लिए मैंने सबसे पहले एक मैप इमेज को डाउनलोड कर लिया है। इसके बाद मैं सिंपली किया पिक्सआर्ट एप्लीकेशन में और इसी वाले इमेज को यहाँ पे सिंपली मैंने ऐड कर लिया है। इसके बाद हमें सिंपली जाना है ड्रॉ में और ड्रॉ में क्लिक करके यहाँ से हम कलर वगैरह चेंज कर सकते हैं और सिंपली हम पेंसिल का साइज़ वगैरह भी कम ज़्यादा कर सकते हैं। इसके बाद सिंपली आपको इस तरह से ड्रॉ कर लेना है। इसके बाद सिंपली आपको इस वाले आइकन में क्लिक करना है और यहाँ से सिंपली इसको हाइड करके इस वाले इमेज को सेव कर लेना है। इसके बाद हमें इसको क्रॉप कर लेना है और इसमें हमें आउटलाइन लगा लेना है। इसके बाद वापस जाना है आपको काइनमास्टर एप्लीकेशन में और यहाँ से सिंपली आपको इस मैप वाली इमेज को ऐड कर लेना है। इसके बाद जाना है आपको टेक्स्ट में और टेक्स्ट में जाके सिंपली आपको एक डॉट को ऐड कर लेना है और इसमें आपको आउटलाइन लगा लेना है। फिर जाना है आपको लेयर में और अभी जो आपने पिक्सआर्ट एप्लीकेशन से जो पी एन जी सेव किया था उसको सिंपली ऐड कर लेना है। अब हम इस पी एन जी में इन एनिमेशन लगा लेंगे और इसकी टाइमिंग को भी थोड़ा बढ़ा लेंगे। इसके साथ में हम एक साउंड इफेक्ट भी लगा लेंगे।
अब हमारा सिर्फ लास्ट काम रह गया टेक्स्ट ऐड करना, तो जल्दी से हम इसमें टेक्स्ट ऐड कर लेते हैं और इसमें हम सब में इन एनिमेशन लगा देंगे और साथ में हम बैकग्राउंड कलर को भी ऑन कर लेंगे। तो जल्दी से मैं इसको पूरा कर लेता हूँ, फिर आपको मैं करके दिखाता हूँ। वीडियो को रिकॉर्ड करने के लिए सिंपली आपको अपने बैकग्राउंड में एक ग्रीन स्क्रीन को लगा लेना है इस तरह से, और सामने आपको टेबल में ट्राइपॉड को रख के अपनी वीडियो को शूट कर लेना है। वॉइस रिकॉर्ड करने के लिए सिंपली आप बोया का माइक यूज़ कर सकते हो, ये काफ़ी अच्छा माइक है और अच्छी क्वालिटी का वॉइस रिकॉर्ड करता है। तो देखिए मैंने कुछ इस तरह से अपनी वीडियो को शूट कर लिया। कॉन्फ्लिक्ट अवॉइड करने के लिए ये और जगहें ढूंढते हैं और इनकी नज़र इंडिया पर पड़ती है। इंडिया में भी बहुत सारी स्पाइसेस और टेक्सटाइल थी, तो साल सोलह सौ आठ में ई आई सी के मर्चेंट्स इंडिया पहुंचते हैं और लैंड करते हैं आज के दिन के गुजरात के सूरत शहर पर। पार्ट वन में दोस्तों मैंने बता रखा है कैसे आपको अपनी वीडियो को रिकॉर्ड करना है, कैसे आपको बैकग्राउंड की वीडियो बनाना है, कौन कौन से एडिटर हैं ये वीडियो बनाने के लिए, और आपको वीडियो में क्रॉपिंग कैसे करना है और क्रोमा की कैसे लगाना है, अपनी वीडियो में आपको इमेजेस का कैसे यूज़ करना है और क्लिप ग्राफिक्स का कैसे यूज़ करना है और टेक्स्ट एनिमेशन कैसे लगाना है, ये सब मैंने दोस्तों पार्ट वन में बता रखा है। तो उस वीडियो में आपको सब समझ में आ जाएगा, उस वीडियो को प्लीज़ देख लीजिएगा। कॉन्फ्लिक्ट अवॉइड करने के लिए ये और जगहें ढूंढते हैं और इनकी नज़र इंडिया पर पड़ती है। इंडिया में भी बहुत सारी स्पाइसेस और टेक्सटाइल थी, तो साल सोलह सौ आठ में ई आई सी के मर्चेंट्स इंडिया पहुंचते हैं और लैंड करते हैं आज के दिन के गुजरात के सूरत शहर पर। देश पर मुगलों का राज्य था और मुगलों की जो आर्मी थी वो चार मिलियन आर्म लोगों की आर्मी थी, बहुत ही ताकतवर थी। कंपनी के ऑफिसर जानते थे कि इनसे लड़ाई करने का कोई फ़ायदा नहीं है, यहाँ पर दोस्ती बनाने की कोशिश करते हैं ताकि ये लोग हमें यहाँ पर ट्रेडिंग करने दें। जो भी यहाँ पर लोकल महाराजा और शहंशाह है उसे थोड़ा अपीज करने की कोशिश करते हैं। तो उस जहाज़ के जो कैप्टन थे, कैप्टन विलियम हॉकिंस, वो जहाज़ से उतरते हैं और एक बड़ा लंबा सफ़र तय करते हैं आगरा तक, जो कि मुगलों की कैपिटल थी उस वक्त। दोस्तों आपको स्क्रीन पर दो वीडियो दिख रहे होंगे, अगर इन्हें अभी तक नहीं देखें तो प्लीज़ इसको भी देख लीजिएगा। और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लीजिएगा, जिससे कि आने वाले वीडियो का अपडेट आपको मिलता रहेगा। चलिए मिलते हैं जल्दी एक नई वीडियो के साथ।